Welcome to my YouTube channel MSA exams. चलिए दोस्तों, बहुत ही उहापोह की स्थिति बनी हुई है sixty seventh BPSC cut off को लेकर के। मैं आपको प्रूफ के साथ बताने वाला हूं कि इसका एग्जैक्ट जो कट ऑफ है वो कितना हो सकता है, एकदम बिल्कुल ऑथेंटिक, अनरिजर्व्ड का, रिजर्व्ड का और फिर जो भी कैटेगरीज है उनका। तो चलिए आपको कुछ हम एक फैक्ट दे करके आपसे हम बात करना चाहेंगे। सिक्सटी सिक्स का जो पीटी हुआ था, प्रीलिम्स हुआ था, तो उसमें औरंगाबाद में एक दो सेंटरों पर क्या हुआ था, क्वेश्चन लीक हो गया था। और जब क्वेश्चन लीक होता है व्हाट्सएप के ज़माने में, ये पूरे बिहार में फैलने में मुश्किल से दस दस सेकंड का टाइम नहीं लगता है। तो यही वजह रहा है कि बीपीएससी के इतिहास में हाईएस्ट कट ऑफ sixty six का रहा है अब तक में एक सौ आठ और अनरिजर्व फीमेल का एक सौ था। चलिए आपको हम आगे कुछ और दिखाते हैं। आप देख सकते हैं अनरिजर्व्ड का नाइन्टी सेवन। आप ये जो है सिक्सटी फिफ्थ का आप देखेंगे अगर कट ऑफ तो अनरिजर्व्ड का रहा था, जनरल का था नाइन्टी सेवन, अनरिजर्व्ड फीमेल का था नाइन्टी वन, ई डब्ल्यू एस का नाइन्टी टू, उसके बाद ई डब्ल्यू एस फीमेल का एटी सेवन, एस सी का eighty nine, S C female का सेवेंटी नाइन, एस टी का एटी नाइन, ई बी सी का नाइन्टी टू। चलिए आपको और कुछ तथ्यों पर बात करते हैं। अब तक का गया हो गया आपका सिक्सटी फोर्थ में आप देख सकते हैं यहाँ पे अनरिजर्व्ड का नाइन्टी सेवन था, अनरिजर्व फीमेल का एटी सिक्स था, एस सी का एटी फाइव था और एस सी फीमेल का सिक्सटी नाइन था, एस टी का एटी नाइन, एस टी फीमेल का एटी, ई बी सी का नाइन्टी, ई बी सी फीमेल का सेवेंटी सिक्स। आप इस तरह से पूरा रिकॉर्ड उठाकर अगर देख लेंगे आप, छप्पन से उनसठवीं, साठ से बासठवीं, उसके बाद तिरसठवीं, चौंसठवीं, पैंसठवीं, सिर्फ छियासठवीं को अगर छोड़ दीजिएगा तो आपका जो कट ऑफ था वो नाइन्टी सेवन से नाइन्टी एट से ऊपर अभी तक गया नहीं है। तो इसी को देखते हुए अनरिजर्व कैटेगरी जो है वो हंड्रेड से नीचे ही रहने वाला है, हंड्रेड को क्रॉस कभी नहीं कर पाएगा। खूब जाएगा तो एक से दो नंबर आपका जा सकता है। नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट रहा अब तक हिस्ट्री में, तो नाइन्टी सेवन के जगह पर नाइन्टी एट या नाइन्टी नाइन हो सकता है, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम मैंने बता दिया अनरिजर्व का जनरल कैटेगरी का हंड्रेड से ऊपर नहीं जाएगा। आप उसी हिसाब से आप माइनस करके देख लेंगे, जिसका पाँच नंबर छः नंबर कम होता है। बाकी सारे कैटेगरीज में फीमेल में हो या फिर एस सी एस टी में हो, ई बी सी में हो, ई बी सी फीमेल में हो, बी सी में हो, बी सी फीमेल में हो, आप उसके हिसाब से आप अपना अंदाज़ा लगा लें और मेंस का तैयारी शुरू कर दें। ये जो बहुत सारे चैनल वाले हैं अपने अपने हिसाब से कोई एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ आठ बता रहे हैं, वो सब अफवाह है। अब तक बीपीएससी की हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ। तो जितने भी भाई बंधु लोग जनरल कैटेगरी में अगर हंड्रेड के आसपास में हैं, एक दो नंबर कम भी है, वो सिक्योर हैं। और जो कैटेगरी में हैं अगर वो नाइन्टी फाइव के आसपास में हैं तो वो भी अपने आप को सिक्योर माने और मेंस की तैयारी शुरू कर दें। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो साथ में आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।